चले आगे बरते हैं और अब बात करते हैं सीम धामी की सीम धामी आज रुद्रपूर के दौरे पर रहेंगे यहाँ वो काशीपूर बाइपास रोड पर मजूर निजी होटल में कारेकरताओं से मुलाखात करेंगे वहीं दूसरी तरफ रुद्रपूर में पिछले 255 दिनों से धरने पर बैठे हैं इन प्राक कंपनी के मज़दूरों के समर्थन में किसान नेता तेजिंद्र सिंग विर्क ने ऐलान किया है कि मुख्यमंत्री का विरोध होगा तो आपको बता दें सीम के दौरे पर धरने पर बैठे मज़दूरों का यह एलान है किसानों और मज़दूरों का एलान है कि उस सीम का हेलिकॉप्टर नहीं उतरने देंगे किसानों के एलान के बाद जिरा और पुलिस प्रश्वासन अलट हो गया है यह बड़ी जानकारी आपको दे दें रुद्रपूर के दौरे पर है पुश्कर सिंग धामी कारिकरताओं से मुलाकात करनी है लेकिन किसानों का और मज़दूरों का कहना है कि सीम धामी के हेलिकॉप्टर को नहीं उतरने देंगे आप किस तरीके से प्रश्वासन पूरे सिच्वेशन को कंट्रोल करता है यह देखने वाली बात होगी बरहाल प्रश्वासन अलट मोर पर है और वहीं सीम धामी के रुद्रपूर दौरे कुले कर स्थानिया भाजपा विधायक्षव अरोडा का कहना है कि सीम कारिकरताओं के साथ संबाद कारिक्रम में शरकत करने वाले हैं उन्होंने क्या कहा कि इस दोरान सीम कुछ घोश्वाइं भी कर सकते हैं सुनिए और चलिये वहीं अब बात करेंगे कॉंगरिस की कॉंगरिस की ओर से चमपावत उक्चुनाव के लिए बनाए गए प्रभारी जल्द चमपावत के दोरे पर जाएंगे दोरा करके जल्द ही वो प्रदेश कॉंगरिस कमेटी को अपनी रिपोर्ट सौपेंगे तीन विधाय को मनोस्तिवारी, खुश्राल सिंग, अधिकारी और भुवन कापडी को चुनाव प्रभारी बनाया गया है प्रभारीयों की रिपोर्ट PCC को मिलने के बाद हाई कमान प्रत्याश्री के नाम पर अंतिम महर लगाएगा तो चमपावत में जो उप्चुनाव होना है महत्वपूर है भारतिय जनता पार्टी ने बहुत सोची समझी रणनीती के तहत इस सीट को चुना है लेकिन कॉंग्रेस पार्टी भी इस सीट से पीछे नहीं रहना चाहती स्ट्रॉंग कांडिडेट यहां से उतार आ जाएगा